आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये खबर बलरामपुर से है, लेकिन ये सिर्फ बलरामपुर जनपद की शिक्षकों की समस्या नहीं है, बल्कि पूरे प्रदेश के लगभग लगभग सभी जिलों में ऐसे बहुत सारे शिक्षक हैं जो एक लंबी दूरी तय करने के बाद अपने विद्यालयों को पहुंचते हैं और उन्हें काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे में दोस्तों, ये समस्या मात्र एक कारण से है कि लंबे समय तक ब्लॉक के अंदर स्थानांतरण नहीं हुए हैं। ऐसे में आइए देखते हैं बलरामपुर से क्या खबर है। अब परिषदीय विद्यालयों के अध्यापकों को अंतर्जनपदीय तबादले के बाद ब्लॉक स्तरीय तबादले का अवसर मिलेगा। करीब पाँच साल बाद जिले के भीतर शिक्षकों को स्थानांतरण का लाभ मिलेगा, जिसकी काफ़ी समय से शिक्षकों को प्रतीक्षा थी। जिले में 1575 प्राथमिक एवं 646 उच्च प्राथमिक व कंपोजिट विद्यालय संचालित हैं। इन स्कूलों में करीब 5500 शिक्षक कार्यरत हैं। जिले के भीतर तबादले को लेकर 40 प्रतिशत से अधिक शिक्षक प्रतिदिन 50 से 60 किलोमीटर दूर स्कूल जाने को विवश हैं। लंबी दूरी तय करने के कारण आए दिन शिक्षकों को स्कूल पहुंचने में जहां देर होती है, वहीं तमाम तरह की आवागमन में भी समस्याएं झेलनी पड़ती हैं। खासतौर पर महिला अध्यापकों के लिए लंबी दूरी तय कर पाना मुसीबतों का कारण बना रहता है। शासन ने शिक्षकों की समस्या को लेकर जिले के भीतर ब्लॉक स्तर पर तबादले की प्रक्रिया शुरू करने का निर्णय लिया है। शासन के निर्णय से शिक्षकों को काफ़ी राहत मिलेगी। तबादले के लिए ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा। पूरी प्रक्रिया एक महीने के भीतर पूरी करने की तैयारी है। शिक्षकों को उनकी पसंद के ब्लॉक में स्थानांतरित करने की सरकार की मंशा है। विभागीय सूत्रों की माने तो स्थानांतरण की सूची तैयार करते समय स्कूल में शिक्षकों की संख्या एवं दूरी पर विशेष ध्यान रखा जाएगा। स्थानांतरण के बाद किसी विद्यालय में शिक्षकों की संख्या अधिक न हो और कहीं एकदम से कम भी न हो, इसका पूरा ध्यान रखने का निर्देश शासन ने दिया है। तो दोस्तों, इसके पूर्व के वीडियो में भी हमने बताया था, मंत्री जी ने घोषणा भी की थी और इस बार पूरी संभावना बन रही है, एक प्रबल संभावना बन रही है कि इस बार स्थानांतरण निश्चित रूप से आपका होने जा रहा है। तो इसी अच्छे खबर के साथ इंतजार कीजिए अगले वीडियो का। तब तक के लिए नमस्कार।